नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, दो दिन पहले हमारे देश का रेल बजट आया और दोस्तों हर बार जब रेल बजट आता है तो हमारी जो रेलवे है वो पिंक बुक रिलीज करती है। पिंक बुक हर रेलवे जोन के अलग अलग रिलीज किए जाते हैं और पिंक बुक के माध्यम से ही यहाँ पे पता चलता है कि किस रेल सेक्शन को कितनी राशि मिली, यानी कि यहाँ पे यदि कोई डेवलपमेंट का वर्क चल रहा है तो उस डेवलपमेंट वर्क को कितना मिला, रेलवे स्टेशनों के डेवलपमेंट के लिए क्या सब मिला। अभी तक हमारी रेलवे ने इस साल का जो पिंक बुक है वो जारी नहीं किया है। इसी कारण से हम सभी अभी तक ये नहीं जान पाए हैं कि रेलवे ने किस रेल सेक्शन को क्या दिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो बजट के बाद की एक्टिविटीज है वो चालू हो चुकी है और एक्टिविटी में सबसे बड़ी एक्टिविटी हुई है संपूर्ण क्रांति की और Patna Junction से चलने वाली एक महत्वपूर्ण एक्सप्रेस ट्रेन की। दोस्तों क्या हुई है यहाँ पे एक्टिविटी, कैसे यहाँ पे यात्रियों की सुविधा और असुविधा दोनों बढ़ने वाली है पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों सिंपली क्लोज करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं करना सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम सबसे पहले यहाँ पे बात करें संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस की, तो हमारी रेलवे ने संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस का जो स्टॉपेज है वो फाइनली आरा जंक्शन पे दे दिया है। इससे पहले जब ये ट्रेन पटना जंक्शन से खुलती थी तो इसका सीधा स्टॉपेज पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पे होता था। लेकिन दोस्तों अब ये ट्रेन जब पटना जंक्शन से खुलेगी तो रात के करीब आठ बज के अठारह मिनट पे आरा पहुंचेगी, दो मिनट रुकेगी और आठ बज के बीस मिनट पे निकल जाएगी। और दोस्तों वापसी में जब ये ट्रेन नई दिल्ली से चलेगी तब आरा जंक्शन पांच बज के बीस मिनट सुबह में पहुंचेगी और पांच बज के बाईस मिनट पे खुलेगी। और दोस्तों इसी के साथ साथ हमारी रेलवे ने एक और ट्रेन यानी कि पाटलिपुत्रा से अयोध्या कैंट के बीच चलने वाली एक्सप्रेस ट्रेन का विस्तार किया है। इसके फेरों में फेरों की अवधि बढ़ाई गई है। पहले ये ट्रेन फरवरी महीने के पहले हफ्ते तक ही चलने वाली थी, अब ये ट्रेन इकतीस मार्च तक चलेगी पाटलिपुत्रा जंक्शन से। और वहीं अयोध्या कैंट से ये कि ट्रेन जो है वो एक अप्रैल तक चलने वाली है, उसी संयोजन के साथ में, यानी कि कोच संरचना सेम रहने वाली है। दोस्तों इन दोनों ही ट्रेन पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। उतना ही मिलेंगे वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।